Hello everyone, welcome to all of you my channel Educational Hub. आज एक नई अपडेट के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि जो हरियाणा बोर्ड है, हरियाणा भिवानी बोर्ड है जो स्कूल एजुकेशन, उन्होंने 10th का रिज़ल्ट डिक्लेयर करने के लिए एक TENTATIVE DATE दी है कि इतनी तारीख तक हो सकता है रिज़ल्ट आ जाए। अभी डिक्लेरेशन कंफर्मेशन नहीं है, बट TENTATIVE DATE आ चुकी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके आसपास या उसी दिन आपको देखने को मिल सकता है। 10वीं की परीक्षा का परिणाम घोषित करने जा रहे हैं भिवानी जो बोर्ड है अपने स्टेट का, वो लोग। और मैं आपको नीचे ले चलूँगी, सीधा हम ये नहीं पढ़ेंगे, ये इंग्लिश में दिया हुआ है। और W W W dot B S E H O R G dot in result twenty twenty class tenth Haryana board date and time. उन्होंने ये दिया है कि हरियाणा बोर्ड 10वीं की परीक्षा का परिणाम जारी करने की तारीख और समय घोषित कर दिया गया है। लेटेस्ट अपडेट है, लेकिन बोर्ड ने अभी इसकी कोई आधिकारिक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। रिजल्ट चेक करने का अभी लिंक आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएगा, लेकिन अभी उनकी डिक्लेरेशन आने दो, तभी हो सकता है कि आए। देखो ये जो रेड लाइन में जो लिखा हुआ है दिस वन कि result declaration date eighth June 2020, लेकिन this is the TENTATIVE DATE, not permanent. Tentative मतलब ये होता है कि अप्रोक्स कर सकते हैं, हम अनुमान लगा सकते हैं कि इस डेट तक रिजल्ट घोषित हो जाए। सभी कैटेगरी का आएगा, रिजल्ट ऑनलाइन आएगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे हम, हरियाणा बोर्ड 10वीं के रिजल्ट की घोषणा जल्द। Board of school education Haryana, Haryana board school education ने जल्द ही 10वीं के परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर सकता है। रिपोर्ट्स के अनुसार HBSE 10वीं परीक्षा 2020 की जो आंसर शीट है, उनका जो इवैल्यूएशन का जो वर्क था वो पूरा हो चुका है। हरियाणा बोर्ड अब रिजल्ट देने की तैयारी में लगा है। तो रिजल्ट जारी होने के बाद हरियाणा बोर्ड 10वीं का रिजल्ट बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट, जो उनकी वेबसाइट है B S E H dot O R G dot in पर चेक कर सकते हैं हम। एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन क्या है कि एवरेज के अकॉर्डिंग आपको साइंस में अंक मिलेंगे। कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह से 10वीं की विज्ञान की परीक्षा रह गई थी, उनका जो साइंस का पेपर था वो रह गया है। इस संबंध में राज्य के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने यह डिक्लेयर किया कि लॉकडाउन के कारण 10वीं विज्ञान परीक्षा आयोजित नहीं हो सकी थी। परिणाम में इस विषय का अंक छात्रों को अन्य विषयों में प्राप्त अंकों के औसत के आधार पर जोड़ दिए जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि वो आपका पहला स्कोर देखेंगे जो आपके एग्जाम हो चुके थे, जो आपके जिन सब्जेक्ट्स के पेपर हो चुके थे, उनमें देखेंगे कि बच्चों की परफॉर्मेंस कैसी है, उसी के आधार पर आपको साइंस में मार्क्स दिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर अगर आपको 60 मार्क्स आए हैं तो साइंस में 80, या फिर वहाँ पर 40 आए हैं तो साइंस में 60। और वैसे भी आपकी, अ, जो आपके पहले जो एग्ज़ाम हो चुके हैं, पहले जो पेपर हो चुके हैं 2-3 सब्जेक्ट्स के, तो उन्हीं के बेसिस पर आपको साइंस का रिजल्ट दिया जाएगा। बता दें कि हर वर्ष हरियाणा बोर्ड 10वीं परीक्षा में 3.5 लाख, अ, स्टूडेंट बैठते हैं। पिछले वर्ष 2019 में तो 57.39 स्टूडेंट पास हुए थे, जिसमें लड़कियों का रिजल्ट लड़कों से बेहतर रहा था। लड़कियां 62.17% और लड़के से 53.43% पास हुए थे। चार स्टूडेंट्स ने हरियाणा बोर्ड 10वीं परीक्षा 2019 में 500 में से चार सौ सत्तानवे अंक हासिल करके टॉप किया था। झज्जर के हिमांशु ने पानीपत के संजू, कैथल की ईशा, जींद की शालिनी को ज्वाइंट टॉपर घोषित किया था और दूसरे स्थान पर भी चार स्टूडेंट रहे थे। तो ये ऐसे बोल रहे हैं कि लड़कियों ने बेहतर परफॉर्मेंस किया था एज कंपैरिजन टू बॉयज़। तो अब देखते हैं कि रिजल्ट क्या रहेगा। तो ये वीडियो यही था कि आपको TENTATIVE DATE मिल चुकी है, 10वीं का रिजल्ट घोषित हो सकता है जल्द ही, और इन्होंने, अ, 8 जून बोला है, तो हो सकता है कि 8 जून को आ जाए या फिर आपको उसके आसपास देखने को मिल सकता है। और जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपको वीडियो मिल जाएगी। प्लस आप अगर चेक करना चाहते हो तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, लिंक मिलेगा। So thank you so much to watching my video. Thank you all of you.